Hello friends, welcome to Quant Study. हमारा आज का चैप्टर है एजिस और उसका हम आज करने वाले हैं पार्ट वन। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और कोई भी अपडेट को मिस मत कीजिए। ये वो टॉपिक हैं जो मैं आपको कवर करवाने जा रहा हूँ, इन्हें ध्यान से देख लीजिए और ये सब टॉपिक आपको इस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। जो हमारा एजेस जो आज हम चैप्टर करने जा रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि इसके मोस्ट कंसेप्ट जो हैं वो रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर से ही लिए गए हैं। अगर आपने रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो आपके लिए ये चैप्टर सॉल्व करना बच्चे के मतलब खेल के बराबर हो जाएगा। तो जिन लोगों ने रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर्स नहीं पढ़े हैं उनके लिए डायरेक्ट लिंक्स हमने अपने डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रखे हैं। अब आपको पता है कि एज जो भी है तीन time इवेंट्स पे निकलती है, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। इन्हीं तीन time इवेंट्स पे हम क्वेश्चंस करेंगे। दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है ये चैप्टर शुरू करने से पहले कि दो बंदे, उनके बीच में एज का गैप कभी चेंज नहीं होता। अगर मैं और मेरे फ्रेंड में आज उन एज का गैप जो है वो चार साल का है, तो वो आज से पाँच साल आगे भी चार साल रहेगा और आज, आज से दस साल बाद भी चार साल ही रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि time बढ़ने के साथ साथ हमारी एज का गैप भी बढ़ता जाएगा। जो आज गैप है वही दस साल बाद भी रहेगा। ठीक है। अब क्या है, अगर एक हम एक क्वेश्चन शुरू करते हैं जैसे हमारे हमें एज की पुरानी रेशो दी गई है, फिर एज की न्यू रेशो दी गई है और कहा गया है कि टेन मंथ्स लेटर या फिर टेन मंथ्स बिफोर या ten years later, ten years before, कुछ भी ऐसी स्टेटमेंट दी गई है, तो हम क्या करेंगे, वो जो टेन जो टर्म है जिसकी बात कर रहे हैं क्वेश्चन पे, वो दोनों बंदों में ऐड होगी, दोनों बंदों के रेशो में ऐड होगी। ऐसा नहीं है कि किसी एक बंदे की बात कर रहे हैं। तो अगर आपको याद हो तो ये वाला मैंने आपको कंसेप्ट करवाया था रेशो प्रोपोर्शन के सेकंड पार्ट में, जिसमें एक ओल्ड रेशो होती है, एक न्यू रेशो होती है और सेम नंबर ऐड हो रहा होता है दोनों बंदों में, दोनों क्वांटिटीज़ में। बस उसी कंसेप्ट में ये चैप्टर हमने करना है। आप एग्जांपल देख सकते हैं कि ए और बी के बीच रेशो अगर उन्होंने एक्स वाई दी है तो उन्होंने कहा है कि छः मंथ पहले ए और बी के बीच में क्या रेशो होगी। तो छः मंथ जो हैं वो ए से भी सब्ट्रैक्ट होंगे क्योंकि छः मंथ पहले की बात की गई है, तो बी से भी सब्ट्रैक्ट होंगे, तो इनकी छः मंथ पहले की रेशो आ जाएगी x minus six is to y minus six. ये सिर्फ एक कंसेप्ट था, क्वेश्चन ऐसे नहीं होंगे। क्वेश्चन कैसे होंगे चलिए देखते हैं। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। इन्होंने कहा है ए और बी के बीच में जो रेशियोज हैं वो सिक्स इज टू फाइव है। अब देखिए, ज़रूरी नहीं है उन्होंने हर time मेंशन ही किया हो कि प्रेजेंट एज की रेशियो जो है सिक्स इज टू फाइव है। यहाँ पर इज़ लिखा हुआ है तो इज़ का मतलब है प्रेजेंट टेंस की बात चल रही है। कभी कभी क्वेश्चंस में वॉज लिखा होगा तो वॉज का मतलब है पास्ट की बात चल रही है, विल लिखा होगा तो मतलब फ्यूचर की बात। ज़रूरी नहीं है उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन ही किया हो कि पास्ट और प्रेजेंट की बात चल रही है। ठीक है, नेक्स्ट लाइन कहती है टेन ईयर्स लेटर, लेटर का मतलब कि बाद में, आज से दस साल बाद रेशियो हो जाएगी उनके बी एजेस की, अ, एट इज टू सेवन। उन्होंने पूछा कि प्रेजेंट एजेस क्या है, प्रेजेंट एजेस कौन सी थी, जो सिक्स इज टू फाइव की, ठीक है। अब इसका सॉल्यूशंस देख, सॉल्यूशन देखते हैं। हमने वैसे ही लिखा, ए बी लिखे, उनकी प्रेजेंट रेशियो लिखी सिक्स इज टू फाइव और जो फ्यूचर में रेशियो होगी वो है एट इज टू सेवन। वैसे ही सेम वैसे ही जैसे हमने रेशियो प्रोपोर्शन के पार्ट सेकंड में किया था। अब उन्होंने कहा है कि टेन ईयर्स लेटर, यानी कि टेन जो है वो ऐड होंगे, क्योंकि पुरानी रेशियो में जो टेन ईयर्स हम ऐड करेंगे तभी तो न्यू रेशियो बनेगी, ठीक है। टेन ईयर ए में भी ऐड होंगे, टेन ईयर बी में भी ऐड होंगे। तो क्या करेंगे हम इनकी इंडिविजुअल क्वांटिटी को पहले देखेंगे कि क्या गैप है। सिक्स से एट के बीच में है दो यूनिट्स का गैप, फाइव से सेवन के बीच में दो यूनिट का गैप। तो ये वही दो यूनिट हैं जिसकी वैल्यू है टेन। तो दो यूनिट की वैल्यू आ गई टेन, वन यूनिट की वैल्यू आ गई फाइव, और उन्होंने पूछी है प्रेजेंट एजेस। तो प्रेजेंट एजेस की रेशियोज क्या है, सिक्स इज टू फाइव। अगर वन यूनिट की वैल्यू फाइव है तो सिक्स यूनिट की हो जाएगी थर्टी और फाइव यूनिट की हो जाएगी ट्वेंटी फाइव। तो उनकी प्रेजेंट एजेस आ जाएगी, ए की आ जाएगी थर्टी ईयर्स और बी की आ जाएगी ट्वेंटी फाइव ईयर्स। बस यही वो क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन होंगे, बीच में रेशियो थोड़ी अलग अलग होगी, कोई डिफिकल्टी लेवल कुछ हाई नहीं होगा। ये बहुत आसान चैप्टर है। अगर आपका रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर अच्छे से आपने पढ़ा है, अच्छे से कंप्लीट किया है, उसके सारे कंसेप्ट पढ़े हैं, तो ये चैप्टर आपके लिए बच्चों के खेल के बराबर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Ratio between ages of A and B is five is to six, sixteen year back, यानी कि आज से सोलह साल पहले की बात चल रही है, अब माइनस होगा। The ratio of their ages between them will be nine is was, यहाँ विल बी नहीं वॉज आएगा, was nine is to fourteen. What is the ratio between their ages five three years hence, three years hence, hence का मतलब फ्यूचर, ठीक है, थ्री, तीन साल बाद, वो आप प्रेजेंट से बाद, जब भी ये ती-, थ्री इयर्स हेंस लिखा होता है ना, प्रेजेंट से तीन साल आगे जाने की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे करना है। हमने प्रेजेंट लिखी five is to six, past लिखी नाइन इज टू फोर्टीन। अब इनका इंडिविजुअल गैप देखना है, फाइव और नाइन में फोर ऐड हो रहे हैं, सिक्स और फोर्टीन में एट ऐड हो रहे हैं। अब सबसे पहली चीज़ तो आप यही देख लोगे कि अगर पास्ट की बात चल रही है तो कभी भी कोई क्वांटिटी ऐड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ऐसे भी आपने देख लिया कि इंडिविजुअल जो है इनकी गैप जो है अलग-अलग आ रहे हैं, एक का फोर आ रहा है, एक का एट आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, आपको मैंने, अ, बताया था अगर डिफरेंट क्वांटिटी डिफरेंट आ रही है और क्वेश्चन में सेम ही, अ, गैप कहा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, हम इनके, अ, इन-, इंडिविजुअल रेशियो जैसे प्रेजेंट की रेशियो का गैप निकालेंगे और पास्ट की रेशियोज का गैप निकालेंगे। तो फाइव और सिक्स के बीच में कितने का गैप आ गया, वन का, और नाइन और फोर्टीन के बीच में कितने का गैप आ गया, फाइव का। फाइव हम प्रेजेंट वाले से मल्टीप्लाई कर देंगे, वन हम पास्ट वाले से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पास्ट वाला तो चेंज नहीं होगा, प्रेजेंट वाला बन जाएगा twenty five is to thirty. अब हम पुरानी वाली भूल जाएंगे, अब हम इसी पे काम करेंगे। अब प्रेजेंट एज है उनकी ट्वेंटी फाइव रेशियो थर्टी और पास्ट की एज थी नाइन रेशियो फोर्टीन। अब आपको दिख रहा है कि अब प्लस नहीं हो रहा, अब माइनस होगा, ठीक है। कितने का गैप आ रहा है, सिक्सटीन का आ रहा है ए में और सिक्सटीन का ही आ रहा है बी में, और क्वेश्चन में भी यही चीज़ कही हुई है कि सिक्सटीन ईयर्स बैक, तो सिक्सटीन यूनिट की वैल्यू आ गई सिक्सटीन ईयर, वन यूनिट की वैल्यू आ गई वन ईयर। अब उन्होंने पूछा है कि उनकी एजेस के जो रेशियो है तीन साल बाद, आज से तीन साल बाद क्या होगा, तो उसके लिए सबसे पहले तो हमें उनकी आज की एज निकालनी पड़ेगी। अगर वन यूनिट की वैल्यू वन ईयर है तो उनकी प्रेजेंट एज भी तो ट्वेंटी फाइव और थर्टी होगी, ठीक है। ए की प्रेजेंट एज आ गई ट्वेंटी फाइव, तीन साल बाद क्या हो जाएगी ए की एज ट्वेंटी एट, बी की प्रेजेंट एज आ गई थर्टी, तीन साल बाद क्या हो जाएगी थर्टी थ्री, और उन्होंने रेशियो पूछी है तो twenty eight is to thirty three is the ratio between ages of A and B three years hence, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ए की प्रेजेंट एज इन्होंने थर्टी दी है। अब ये क्वेश्चन रेशियो से नहीं स्टार्ट हुआ, ये डायरेक्ट एक एग्जैक्ट वैल्यू से स्टार्ट हुआ। फाइव ईयर्स अगो यानी पाँच साल पहले the ratio between ages of A and B was five is to seven, ठीक है। पाँच साल पहले उनकी रेशियो के बीच में जो, जो थी एज की जो रेशियो थी वो थी फाइव इज टू सेवन, ठीक है। What will be the difference between their ages seventeen years hence. अब देखिए हर क्वेश्चन आपको पेन पेज पे लिखकर सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। हर क्वेश्चन पेज पे लिख के सॉल्व करने की जरूरत नहीं होती है। ये क्वेश्चन हवा में भी हो जाएगा, मैं पहले आपको बताऊंगा कि हवा में कैसे हुआ। ए की एज है अभी थर्टी, उन्होंने पाँच साल पहले की बात की तो पाँच साल पहले एज की क्या होगी, ए की एज क्या होगी, ए की एज होगी ट्वेंटी फाइव ईयर्स, और पाँच साल पहले की रेशियो भी दी हुई है। ए की रेशियो की वैल्यू आ रही है फाइव यूनिट, फाइव यूनिट को हम ट्वेंटी फाइव से कंपेयर करेंगे, वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी फाइव। अब उन्होंने कहा है कि उनकी जो एज है सतारह साल बाद उनकी एज का डिफरेंस क्या होगा। तो एक चीज़ मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताई थी कि एज का डिफरेंस कभी नहीं बदलता, तो एज का डिफरेंस जो रेशियो में दिया हुआ है वही होगा। तो फाइव और सेवन के बीच में गैप कितने का आ रहा है, टू यूनिट्स का। अगर वन यूनिट की वैल्यू आपने फाइव निकाली है तो टू यूनिट की हो जाएगी टेन, और वही टेन ईयर्स जो है इनकी एज का गैप होगा। अब इसका सोल्यूशन वन बाय वन करके देखते हैं। हमने ए की लिखी प्रेजेंट एज थर्टी, उन्होंने पाँच साल पहले की बात की थी, ट्वेंटी फाइव ईयर्स आ गई पाँच साल पहले की एज। अब रेशियो भी उन्होंने दी है पाँच साल पहले की, वो है फाइव इज टू सेवन। हम एज्यूम कर लेंगे कि ए की जो पाँच साल पहले की एज थी वो फाइव यूनिट ही थी, तो एक हमने एज्यूम की हुई है, एक हमें एग्जैक्ट दी गई है। फाइव यूनिट को हमने ट्वेंटी फाइव से कंपेयर किया, वन यूनिट की वैल्यू आ गई फाइव ईयर्स, ठीक है। अब आप एक चीज़ कर सकते हैं, या तो आप बी की प्रेजेंट एज निकालो, ए की प्रेजेंट एज दी हुई है, अब इनमें सेवनटीन सेवनटीन ऐड करो, फिर इन्हें माइनस करो तो आपको गैप मिलेगा। पर जैसा कि मैंने आपको कहा गैप तो सेम ही रहता है हमेशा, तो इतना झमेला करने के बजाय सीधा आप रेशो में ही इनको माइनस कर लो। सेवन माइनस फाइव होंगे टू यूनिट, वन यूनिट की वैल्यू है फाइव ईयर, तो टू यूनिट की वैल्यू होगी टेन ईयर, यानी उनकी एज का डिफरेंस जो है वो अगर आज दस साल का है तो आज से सतारह साल बाद भी दस साल का ही होगा, वो चेंज नहीं होगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ए और बी की रेशियो दी गई है फाइव इज टू एक्स में, ठीक है। इस बार एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है, हमें पूरी रेशियो दी नहीं गई है। इन्होंने कहा है ए जो है वो सी से अठारह साल छोटा है, नौ साल बाद सी जो है फोर्टी सेवन ईयर्स का हो जाएगा। अब जो डिफरेंस है उनकी ए और बी की एज का वो कितना है, वो सी की प्रेजेंट एज से दो साल ज़्यादा है। अगर सी की प्रेजेंट एज सोलह है तो ए और बी की होगी अठारह, वैसे ही सी की अगर बीस है तो ए और बी का गैप होगा बाईस, ठीक है, जो भी एज आएगी उसमें हम दो ऐड कर देंगे। चलो देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे करना है। अब सबसे पहली लाइन तो अभी हमारे लिए वर्थलेस है क्योंकि वो फाइव इज टू एक्स है, उसे करने का जरूरत नहीं। हम नेक्स्ट लाइन से शुरू करेंगे। ए जो है अठारह साल छोटा है, इससे भी अभी कुछ नहीं निकलेगा। अब इन्होंने कहा है सी जो है आज से नौ साल बाद 47 का हो जाएगा, तो अगर हम 47 में नौ साल माइनस कर दें तो उसकी आज की एज आ जाएगी। तो सी की आज की एज आ गई 38 ईयर्स, ठीक है। अब इन्होंने कहा है ए जो है वो उससे सी से 18 साल छोटा है, तो 38 में 18 माइनस करोगे ए की एज आ जाएगी 20 ईयर्स, ठीक है। अब इन्होंने कहा है ये आ गई ए की प्रेजेंट एज। अब इन्होंने कहा है बी और ए में जो गैप है, ठीक है, जो गैप है वो सी की प्रेजेंट एज से दो साल ज़्यादा का है, यानी सी की प्रेजेंट एज 38 है तो ए और बी के बीच में कितने का गैप होगा, ए और बी के बीच में गैप होगा 40 का, ठीक है। तो अब ए तो 20 है, अगर हम ए को बड़ा मानेंगे फिर 40 का गैप निकालने जाएंगे वो तो नेगेटिव में चला जाएगा, तो हो नहीं सकता। तो इससे ऑब्वियस सी बात है कि बी बड़ा होगा। ए ट्वेंटी ईयर है, इनके बीच का गैप 40 है, तो बी कितना होगा, बी होगा 60 ईयर्स, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या कहती है कि ए और बी के बीच जो उन्होंने रेशियो दी है वो है फाइव इज टू एक्स, ठीक है। और अगर इधर हम निकालें तो ए और बी के बीच आ रही है टू इज टू सिक्स की रेशियो, ट्वेंटी और सिक्सटी को अगर हम रेशियो में कन्वर्ट कर दें टू इज टू सिक्स आएगा। अगर टू इज टू सिक्स को और शॉर्ट करें तो वो वन इज टू थ्री आएगा। वन इज टू थ्री रेशियो हमने निकाली है, फाइव इज टू एक्स उन्होंने दी हुई है। अब हमें क्या करना है, हमें कुछ भी करके ये जो वन वाली टर्म है ए की, इसको फाइव में कन्वर्ट करना है। तो ये कैसे फाइव में कन्वर्ट होगा, जब हम इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे पूरी टर्म को, ए इज टू बी की पूरी रेशियो को। जब हम इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इज टू बी आ जाएगा हमारे पास फाइव इज टू थर्टीन। अब क्वेश्चन में दिए हुए फाइव इज टू एक्स के हिसाब से हमारा फाइव मैच हो गया है, तो हमारी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जब हम उसे टैली करेंगे तो हमारी एक्स की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ए और बी के बीच में चौदह साल का डिफरेंस है, जो चौदह साल आज का डिफरेंस है वो दस साल बाद भी चौदह साल का ही रहेगा, याद रखना। सात साल पहले उनकी रेशियो जो थी एजेस की वो फाइव इज टू सेवन थी, ठीक है। हमें बताना है बी की प्रेजेंट एज क्या है। हमारे पास रेशियो ए की दी है फाइव इज टू सेवन और जो एग्जैक्ट वैल्यू दी गई है वो है उनकी एज के गैप की। तो हम फाइव इज टू सेवन में से गैप निकाल लेंगे। गैप कितने का आ रहा है, टू यूनिट्स का, ठीक है। टू यूनिट्स का आ रहा है हमारे पास गैप, और क्वेश्चन में उस गैप की एग्जैक्ट वैल्यू है फोर्टीन ईयर्स, तो वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी सेवन ईयर्स, ठीक है, कंपेयर करने पे। अब सात साल पहले बी की एज क्या होगी, seven into seven forty nine years, तो प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी बी की, फोर्टी नाइन में आप सेवन ऐड कर दोगे, fifty six year is the present age of A is to B. इसी क्वेश्चन के साथ आज जो हमारा एजिस का फर्स्ट पार्ट है हम इसे यहीं पर एंड करेंगे। कल मैं आपको थोड़े अलग टाइप के क्वेश्चन दिखाऊंगा, हो सकता है उनका लेवल इनसे थोड़ा बड़ा हो या हो सकता है वो इनसे टोटली डिफरेंट हो, वो आपको अलग नेक्स्ट वीडियो जो आएगा इसका एजिस का पार्ट टू आएगा उसी में पता चलेगा। मेरी एक बार फिर से मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस चैप्टर को शुरू करने से पहले आप रेशियो प्रोपोर्शन का चैप्टर ज़रूर करें।
अगर आप वो चीज़ नहीं करेंगे तो आपके इसमें किए हुए बहुत सी ट्रिक्स को मिस करेंगे, आपको समझ नहीं आएगा कि वो ट्रिक कैसे आई, हमने कैसे सॉल्व किया है। वो सारी ट्रिक्स जो हैं वो एक्सप्लेन की गई हैं रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर में, जिसके डायरेक्ट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं। ठीक है, इसी के साथ हम अपनी वीडियो को एंड करते हैं। आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कीजिए। Thank you.